नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार Education Guruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Panipat jile ki gk के बारे में, और मैंने सम्पूर्ण हरियाणा gk की pdf file का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड, अगर आप इसकी बुक चाहते हैं तो इस समय आपके लिए ऑफर चल रहा है, आपके घर पे सिर्फ नब्बे रुपये में ये बुक पहुंचा दी जाएगी, जिसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्थापना की। जो पानीपत जिला है इसकी दो बार स्थापना हुई। एक बार तो ये बना एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को, किससे अलग होके? करनाल से, यानी करनाल से अलग होके एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को बना दिया। फिर क्या हुआ, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को दोबारा से इसको करनाल में शामिल कर लिया गया। लेकिन एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे को फिर से इसको एक अलग जिला बना दिया। यानी दो बार जिला बनने वाला हरियाणा का एकमात्र जिला कौन सा है? पानीपत। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है। और इसके अलावा पानीपत को कहते हैं बुनकर नगरी। अगर मंडल की बात करें, पानीपत आता है करनाल मंडल में। जो पानीपत की लड़ाई है ये तीन हुई थी। यहाँ से हर बार एक क्वेश्चन जरूर आता है। जो पहली लड़ाई हुई थी ये हुई पंद्रह सौ छब्बीस में, किसके बीच? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। कौन जीता? बाबर। ठीक है। अब पानीपत की दूसरी लड़ाई के बारे में बात करें तो दूसरी लड़ाई हुई थी पंद्रह सौ छप्पन में, किस किस के बीच? अकबर और हेमचंद के बीच, जिसे हेमू भी कहा जाता है। देखो, जो अकबर था इसका जन्म हुआ था पंद्रह सौ बयालीस में, पंद्रह सौ छप्पन में ये था सिर्फ चौदह साल का। उस समय अकबर के सेनापति थे बैरम खां। तो सीधे तौर पे बात करें, लड़ाई हुई थी हेमचंद और बैरम खां के बीच। कौन जीता? बैरम खां, यानी अकबर का सेनापति। तो यहाँ तक आगे बात समझ में। बात करें हेमू के बारे में, हेमू कौन था? ये था अंतिम हिंदू शासक। ये कहाँ से था? रेवाड़ी से। क्वेश्चन आता है कि हेमचंद या हेमू का संबंध कहाँ से है, तो ये है रेवाड़ी से। या फिर दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? ये था हेमू। ठीक है, मैंने अभी बताया अकबर का जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ बयालीस में। कहाँ पे? अमरकोट में। बैरम खां कौन था? अकबर का सेनापति। अब दो लड़ाइयों के बारे में तो पता लग गया। तीसरी लड़ाई कब हुई? सत्रह सौ इकसठ में। किसके बीच? मराठों और अफगानों के बीच। और कौन जीता इसमें? ना अफगान जीत गए थे। देखो, मराठों का नेतृत्व किया था सरदार सदाशिव राव ने और अफगानों का किया था अहमद शाह अब्दाली ने, और अहमद शाह अब्दाली जीत गया था। बात करें पानीपत की प्रमुख नदी के बारे में, ये यमुना है। और सबसे ज्यादा गुलाब का उत्पादन कौन करता है? पानीपत। ये हरियाणा की बात हो रही है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था पानीपत से? ये किया था इमाम अली कलंदर ने, जो कि थे एक मौलवी। तेल शोधन कारखाना ये है बाहोली में। देखो, बाहोली पहले आता था करनाल में, लेकिन करनाल से पानीपत एक अलग जिला बन गया, तो इसलिए इस समय कहाँ पे आता है? पानीपत में। जब पानीपत में आने के बाद इसका नाम भी चेंज कर दिया, इसका नाम क्या हो गया? पानीपत शोधन कारखाना।
पानीपत तापीय विद्युत केंद्र ये तेरह सौ सतासठ पॉइंट अस्सी मेगावाट बिजली पैदा करता है और ये कहाँ पे है? आसन सिवा में। जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत है ये कहाँ से हुई थी? पानीपत से। कब? 22 जनवरी 2015 को। और इसकी घोषणा किसने की थी? नरेंद्र मोदी ने। और इसकी ब्रांड मास्टर कौन है? साक्षी मलिक, जो कि कुश्ती की खिलाड़ी। जो सलारगंज गेट है ये कहाँ पे है? पानीपत में। सिद्ध शिव शनि मंदिर ये कहाँ पे है? पानीपत में। ऊनी वस्त्र व दरियों का उद्योग कहाँ पे है? पानीपत में। निर्मल तंवर ये क्या है? भारतीय वॉलीबॉल टीम की कप्तान और ये कहाँ से है? पानीपत के आसन कला से। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, क्योंकि इस तरह की वीडियो हम डेली लेके आते रहते हैं।
और फ्रेंड, अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। और फ्रेंड, हमने एक Haryana gk की बुक तैयार कर रखी है,
जिस बुक को आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं।
अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। हम ये बुक आपके घर पे दो से तीन दिन में पहुंचा देंगे।